हेलो फ्रेंड्स, आज हम सिखेंगे कुछ नमबरों की divisibility करना आपनों का, कि आपकी पस भी बड़ा से नमबर है, वो दो से कटेगा, तीन से कटेगा, या नहीं कटेगा, चार से कटेगा, नहीं कटेगा, पहां से, तो इस तरी के कुछ question हम देखते हैं आपनों का, तो सबसे से और उसके वहले हैं कि कोई लगबग सब को बता रहते हैं कि अगर कोई नमर दो से茁टेका सब unless Ensuite क्रफ में आपका इवन नम्वर है कि अगर लाइसट इस इस ड्रेसे इहरं नला सरफ दो इस तरहटेगा न कम्रोना शीर सब डीजित को जोड़ दो अगर वो 3 से कट रहे है, तो नमबर भी 3 से कट रहे है तो गैसे यह बार चार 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 आपके पास यह को ही नमबर है इसको देखनी है कि कि 3 से कट रहे हैं तो मैंने क्या कहा आपनों का कि सारे डिजिट्स को जोड़ दो तो चार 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 बार हो गया बार है तीन से कटता है न तो यह भी आपका कटेगा तो बस सिंबल सा रूल है इसके लिए कि डिजिट्स का तो समय अगर वो कट रहे है तीन से तो यह भी कटेगा आपका नेक्स है आप लोग का अगर आपको चेक करना है कोई नम्मर चार से कटेगा यह नहीं कटेगा तो इसके लिए देखते हैं लास्ट के दो डिजिट अगर किसी भी नम्मर के लास्ट के दो डिजिट चार से कटते हैं तो पूरा नम्मर चार से आपका कटता है जैसे मालनीजी आपके पास ये कोई नम्मर है तो पूरे नम्मर को चेक करने से अच्छा हम क्या करेंगे सीधे लांस्त के दो डिजिटेड is 28 और 28 आपका चार से कटेगा City तो फूरा नमर यह आपका चार से कैंसल हो जाएगा इसके बास आता है कि आपके बास कोई तो इसके लिए होता है देखो 6 का मतलब होता है आपका 2 गुणा 3 अगर कोई 6 से कट रहा है इसका मतलब है वो 200 भी कटेगा साथ में 3 से भी कटेगा आपका तो इसके लिए रूल होता है आपका कि 2 से कटने के लिए लास्ट नमबर even होना चाहिए तो 6 से जब आप काटना देखते है तो एक तो यह होना चाहिए कि से चेक करने के लिए हम क्या करते है नमबर के लास्ट के तीन डिजिट देखते है जैसे दो के के लास्ट डिजिट चार की के लास्ट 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 के ल तो पूरा नमबर आपका 8 से कटेगा हो जाएगा चलो next आपनों का 9 के लिए वही same rule आपनों का अगर यह digits का sum आपने जो कोई नमबर लिखा उसका digits का sum अगर 9 से कटता है तोब पूरा नमबर आपका 9 से कटएगा तो यह नमबर आपका 9 से कटेगा तो नमबर आपका 9 से कटे गएगा टो 9 से काटने कen लिए the rule हैं है जो digits का sum है अगर वह आपका 9 से कट नमबर आपका 的 नमबर आपका कटेगा і तो इसके लिए होते हैं एक सिंपल सा रूल है कि अगर आपको 11 से चेक करना है तो इसमां करते हैं आप एक छोड़ें यह नम्मर को एड़ करते हैं alternating order में जो भी नम्मर आ रहे हैं उनको add कर दीजिए तो यह हो जाएगा 7 और 4 आप लोग का कितना 11 और जो बचेवे नम्मर है उनको भी जोड़ दीजिए तो यह बने गाएगा 3 2 5 और 13 तो अगर यह दोनों नम्मर आपका क्या हो देना आपनों का यह तो बराबर हो तब यह पूरा नम्मर आपका 11 से घटे तो यह फिर दोनों को घटाने के बाद जो भी नम्मर आ रहा है वह 11 से अगर divisible होता है मतलब 11 के table में आता है तब भी अभी यह बहले case में ना दूनों बराबर है और ना इन दूनों घटाके 13 में से 11 घटाके क्या आ रहा है आपका 2 और 2 कहा 11 के table में आता है आपका तो मैंने यह कहा आप लों का कि 11 से चेक करना है तो क्या करता है अल्टरनेटर अडल में नम्मर को add करो उन दोन का difference देखो अगर difference 0 ह या फिर 11 के table वाला कोई number है तो वह 11 से कटेगा otherwise नहीं कटेगा हो जाएगा तो यह हैं आपके कुछ rules